Hello friends, welcome to the impetus academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए, आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे SSC cgl mains का एग्जाम आपका कंडक्ट हुआ था 15, 16 और 18 नवंबर 2020 को, तो उसके क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर अभी सोल्व करेंगे। ठीक, हमारा टारगेट है कि प्रीवियस पाँच साल के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करें। एसएससी के द्वारा जो भी एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाते हैं, जैसे कि CGL, CHSL, MTS, stenographer, CPO. ठीक, तो इन एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए हम लोगों ने फाइव इयर्स का टारगेट रखा था कि पिछले पाँच साल के क्वेश्चंस का हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। तो हम लोगों ने 2016 से शुरू किया और 2020 अभी हम लोग कर रहे हैं। ठीक, तो सब जो है हम लोगों ने एमबी पब्लिकेशन बुक से किया है। 2020 अभी हम लोग कर रहे हैं। 2020 में जो है आपका ये cgl mains के क्वेश्चन जो हैं वो लास्ट हैं, बाकी आपका CHSL, CGL, stenographer, CPO सबका जो है सॉल्यूशन कराया जा चुका है। तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि cgl mains में 200 क्वेश्चंस होते हैं इंग्लिश के। ठीक, तो इसको जो है हम लोग 50-50 क्वेश्चंस करके चार पार्ट में इसका सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो कल हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट किया था, पार्ट टू आज ही आपको दिया जा रहा है, कल आपको पार्ट थ्री, फिर आपको पार्ट फोर इस तरह से कराया जाएगा। ठीक, तो लेसन्स को कंप्लीट देखिए, जो भी आपको लेसन प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर कहीं पर कुछ समझ में आए तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। और आपको जो है एक रिवीजन क्लास भी प्रोवाइड किया जा रहा है, वो रिवीजन क्लास जो है आप जब आपका एग्जाम का शेड्यूल फिर से आपका जब बनेगा, कोविड के बाद जब सिचुएशन सही होगा और एग्जाम जब री शेड्यूल होगा, तो उस समय जो है आपको ये लेसन्स बहुत ही बेनिफिशियल साबित होंगे। तो रिवीजन के क्लासेस जो भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं अभी आप एक बार देख लीजिए, और जब आपका एग्जाम आएगा उस समय आप जरूर देख लीजिएगा उन लेसन्स को। ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस मिनट के लेसन्स हैं, आप चाहें तो आराम से देख सकते हैं। ठीक, चलिए अब आते हैं हम लोग कि आज का जो पार्ट टू है उसमें क्या है क्वेश्चन। तो पहला जो हम लोग करेंगे कि आपको एक पैसेज दिया गया है, आपको उस पैसेज को पढ़कर आंसर को देना है क्वेश्चंस का। ठीक, चलिए, Plato is the earliest important educational thinker. Plato जो है सबसे पहले <clears throat> एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल थिंकर है, यानी कि वो पढ़ाई लिखाई से संबंधित एक थिंकर हैं, दार्शनिक हैं। And education is an essential element, और एजुकेशन यानी कि शिक्षा जो है एक महत्वपूर्ण एलिमेंट है, तथ्य है in the Republic. Republic the Republic जो है वो क्या है, तो his most important work on philosophy and political theory written around 360 BC, यानी कि उनके द्वारा जो लिखा गया है फिलोसफी और पॉलिटिकल थ्योरी के ऊपर, वो है आपका द रिपब्लिक। किनके द्वारा, तो प्लेटो के द्वारा। ठीक, चलिए पढ़ते हैं। इन it यानी कि इसमें ही advocates some rather extreme methods, यानी कि इसमें द रिपब्लिक में वो एडवोकेट करते हैं यानी कि समर्थन करते हैं कुछ चरम मेथड्स का, मेथड मतलब कि तरीकों का। ठीक, removing children from their mother's care, यानी कि बच्चों को आप उनके माँ के केयर से, यानी कि उनके लाड प्यार इस तरह से जो चिंता उनकी माँ करती हैं उनसे आप उनको दूर रखें बच्चों को। And raising them as wards of the state, और उनको जो है एक राज्य के वार्ड्स के रूप में रेस करें, ठीक, यानी कि बड़ा करें। And differentiating children suitable to the various castes, और जो अलग अलग विभिन्न प्रकार के जो कास्ट हैं आप उनको उनसे अलग रखें, ठीक। The highest receiving the most education, यहाँ पर देखिए ये हम लोग रूल जानते हैं, the highest, यहाँ पर देखिए सुपरलेटिव डिग्री, यहाँ पर फिर से आपका सुपरलेटिव डिग्री, जैसे कि हम लोग कंपैरेटिव डिग्री में करते हैं the more, फिर कॉमा के बाद आपका जो दूसरा पार्ट आता है वो भी कंपैरेटिव डिग्री में होता है, ये आपका ग्रामेटिकल रूल हो गया। The highest receiving the most education, यानी कि जितना वो ज़्यादा प्राप्त कर सकें एजुकेशन आप उतना दें। So that they could act as guardian, तो वो जो है गार्जियन के रूप में एक्ट कर सकें अपने शहर के गार्जियन के रूप में। And care for the less able, और जो कम जो सक्षम है वो उनकी केयर कर सकें, चिंता कर सकें, उनका देखभाल कर सकें। किनको बोला जा रहा है, तो जो बच्चे हैं उनके बारे में कि उनको आप इतना जो है एजुकेट कर दें कि वो जो है एक शहर के गार्जियन बन सकें, और वो जो अक्षम लोग हैं, सक्षम का उल्टा हो गया अक्षम, ठीक, जो सक्षम ना हो उनका वो केयर कर सकें। He believed that education should be holistic, उन्होंने बिलीव किया, विश्वास किया कि education should be holistic. Holistic मतलब क्या होता है, समग्र, यानी कि व्यापक होना चाहिए। इंक्लूडिंग फैक्ट्स, किससे सम्मिलित होना चाहिए, किसमें जो है ये व्यापक होना चाहिए, तो फैक्ट्स में यानी कि तथ्य में, स्किल्स में, फिजिकल डिसिप्लिन में, म्यूजिक में, आर्ट में, ठीक है। प्लेटो बिलीव्ड, प्लेटो ने यह विश्वास किया कि talent and intelligence is not distributed genetically, जो टैलेंट और इंटेलिजेंस है यानी कि जो प्रतिभा है, उनका बुद्धि की क्षमता जो है वो जो है जेनेटिकली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है। And thus be found in children born to all classes, और ये हर प्रकार के बच्चों में पाया जाता है। Although his proposed system of selective public education for an educated minority of the population doesn't really follow a democratic model, जबकि <clears throat> उनको उन्हा, उनका जो है ये मानना है कि जो <clears throat> education है, पब्लिक एजुकेशन जो है वो एक एजुकेटेड माइनॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन यानी कि बहुत ही कम लोगों में जो है ये होता है, does not really follow democratic model, यानी कि वो जो है एक डेमोक्रेटिक मॉडल को बहुत कम ही मानते हैं, ठीक। Aristotle considered human nature, Aristotle एक और जो है दार्शनिक, वो कहते हैं कि उनका ये मानना है कि एरिस्टोटल कंसीडर्ड ह्यूमन नेचर, वो जो है मानव के जो है नेचर में उन्होंने विश्वास किया। Habit and reason to be equally important forces to be cultivated in education, उनका ये मानना है कि nature, habit, reason to be equally important forces to be cultivated in education, यानी कि आप शिक्षा में जो बच्चे हैं उनकी आदतें, उनका कारण, मतलब ये सब सारी चीज़ों को जो है इक्वली महत्व, उनको जो है महत्व देना चाहिए। The ultimate aim, जो जिसका सबसे बढ़िया जो एम होना चाहिए, लक्ष्य होना चाहिए, और which should be produce good and virtuous citizens, जिसका ये लक्ष्य होना चाहिए कि हम जो हैं बहुत ही सद्गुण और अच्छे सिटीजन्स को जो है मतलब लाएं, उनको बनाएं, ठीक। ही propose the teachers lead their students systematically, जो शिक्षक हैं वो अपने स्टूडेंट्स को सिस्टमेटिकली जो है प्रपोज करते हैं। And that repetition be used as a key tool to develop good habits. और यही जो है रिपीटेशन हमें हमें लगातार करते रहना चाहिए अच्छे आदतों को डेवलप करने के लिए। Unlike Socrates emphasis on questioning his listeners to bring out their own ideas. लेकिन सुकरात ये कहते हैं, एम्फेसिस मतलब होता है जोड़ देना, इसके साथ प्रीपोजिशन हम लोग यूज करते हैं ऑन का, ध्यान रखिएगा। Emphasis on questioning his listeners यानी कि वो कहते हैं कि जो मेरे लिसनर्स हैं आप अपने आइडियाज़ को बाहर लाएं, ठीक। He emphasizes the balancing of the theoretical and practical aspects of subjects taught, यानी कि उनको उनका ये मानना है, उन्होंने इस चीज़ पर जोर दिया कि आपको जो सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है आप उसके थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों तथ्यों पर ध्यान दें। Among which he explicitly mentions reading, writing, mathematics, music, physical education, literature, history and a wide range of science as well as play. उनका ये मानना है एक्सप्लिसिटली यानी कि स्पष्ट रूप से, एक्सप्लिसिट मतलब होता है स्पष्ट, ध्यान रखिएगा एसएससी में बहुत और पूछा गया है। तो उन्होंने ये स्पष्ट रूप से मेंशन किया है कि reading, writing, mathematics, music, physical education, literature, history और science as well as play, ये सब सारी चीज़ों को जो है सिखाया जाना चाहिए। Which he also considered important, जो उनके लिए उनके रूप में जो है महत्वपूर्ण था, ठीक। अब ये हम लोगों ने समझा इस पैसेज को। अब इसके बेस पर जो हम लोग क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करेंगे। Which of these methods is not advocated in the Republic, तो द रिपब्लिक में क्या नहीं किया गया था, आ, मतलब जो है क्या एडवोकेट नहीं किया गया था। एडवोकेट द रिपब्लिक किसके द्वारा लिखा गया है, तो प्लेटो के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, जैसा कि हम लोगों ने पहला पैराग्राफ में पढ़ा। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। Keeping children away from mothers, उन्होंने कहा था कि आप जो है उनके माँ के केयर से दूर रखें, तो ये तो आपका राइट आंसर है। यहाँ पूछा गया not imparting similar education to all children, तो ये आपका गलत हो गया। उन्होंने कहा था कि हर बच्चे का जो है जेनेटिक जो है समान नहीं होता है, हर बच्चे का जो है डेवलपमेंट अलग अलग तरीके से होता है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। Aristotle believed that virtual sorry virtuous citizen could be produced by cultivating. तो एरिस्टोटल ने माना था कि वर्चुअस यानी कि जो सद्गुण लोग होते हैं, जो सद्गुण जो अच्छे सिटीजन्स होते हैं, उनको कल्टिवेट कैसे कर सकते हैं, उनको जो है हम लोग कैसे कर सकते हैं, तो हैबिट एंड रीज़न के कारण, यानी कि उनके जो अच्छे आदतें होती हैं, उनके जो रीज़न होते हैं, उनके द्वारा जो है हम उनको अच्छा जो है नागरिक बना सकते हैं, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा था इस पैसेज में, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। यहाँ पर देखिए Aristotle considered human nature, habit and reason. और जो क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट था, यहाँ पर देखिए अगर हम पढ़ेंगे तो यहाँ पर उन्होंने एडवोकेट किया था कि आप जो है बच्चे को दूर रखें, ठीक। और यहाँ पे उन्होंने बोला था कि सभी का जो है जो आपका जेनेटिक जो है वो अलग अलग होता है। देखिए यहाँ पर जो है जेनेटिक्स जो है अलग अलग होता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। What tool does Aristotle advocate to teachers to develop good habits in a student? तो क्या ऐसा जो चीज़ है एरिस्टोटल ने एडवोकेट किया था टीचर्स को to develop good habits in students, reading, questioning, repetition या फिर राइटिंग। तो हम लोगों ने देखा था उनका मानना यह था कि हम हमें जो है एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करते रहें तो वो जो है आपको एक आदत बन जाता है। Right answer is option C. जैसा कि हम लोग बोलते हैं कि रिवीजन करिए, आपको जल्दी याद रहेगा, अब भूलेंगे नहीं, ठीक। तो यहाँ पर यही बात हो रहा है repetition. Question twenty nine, which of this statement is not true, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है। चलिए पढ़ते हैं। Pluto Plato's methods of education can be called extreme, ये तो उन्होंने यहाँ पर था राइट आंसर, सॉरी यहाँ पर तो ये था, पूछा गया नॉट, ठीक। The Republic was written around 360 AD, ठीक, 360 एडी, लेकिन वहां पर जो आपका था 360 बीसी था, ठीक। तो इन चीज़ों को भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक। ऑप्शन यहाँ पर एडी के जगह बीसी होना चाहिए, right answer option B. Question number thirty, children who are imparted highest education would be responsible for, जिनको हाईएस्ट एजुकेशन जो है दिया जाता है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए? ऑप्शन देखिए, developing talents and skills, teaching the illiterate, guardian the city, यानी कि ताकि वो जो है पूरे शहर का गार्जियन बन सकें, उनकी देखभाल कर सकें, जो अच्छम लोग हैं उनको वो देख कर सकें, ये हम लोगों ने पढ़ा था। तो right answer is the option C, ठीक। तो ये हैं इस पैसेज के बेस पर फाइव क्वेश्चन जो आपको ऑफिशियली ये क्वेश्चंस दिए गए थे। अब हम लोग आगे फिर करते हैं। कल हम लोगों ने एक पैसेज किया था और बाकी जो 40 क्वेश्चंस और किए थे, क्वेश्चन नंबर 51 टू 90, आज हम लोग 91 टू 130 के आसपास करेंगे, ठीक। इसके बाद फिर आपको और आगे लेसन जो है प्रोवाइड किया जाएगा। तो आपको जो है दो पैसेज और दो फिल इन द ब्लैंक था, तो एक एक पैसेज और एक फिल इन द ब्लैंक हम लोग ऐसे ऐसे करके जो है सॉल्यूशन करते जाएंगे, ठीक। तो एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। तो पीडीएफ अगर आप चाहते हैं कि डाउनलोड करना है आपको, आप खुद से प्रैक्टिस कर सकें, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से आकर डाउनलोड कर सकते हैं। Identify the segment in the sentence which contains a grammatical error. Question number 91 में आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। She has been a member of this club since its formation, ठीक। तो देखिए she has been a member, कोई दिक्कत नहीं, a member of this club कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। सिंस इट्स फॉर्मेशन, इसके बनने, जब से यह बना है तब से यह जो है इस क्लब की मेंबर रही है, तो जब से यह बना है, ठीक। तो यहाँ पर जो इस सेंटेंस का जो आपका भाव बन रहा है वो होना चाहिए आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, जब से यह बना है, ठीक। तो यहाँ पर जो है सिंस इट हैज फॉर्म्ड होगा, सिंस इट हैज फॉर्म्ड यानी कि जब से यह क्लब जो है वो बना है तब से वह इस क्लब की मेंबर रही हैं, ठीक। तो यहाँ पर जो है सिंस इट्स फॉर्मेशन के जगह सिंस it it has formed का यूज हम लोग करेंगे, यानी कि right answer is the option C. आते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे। यहाँ पे आपको सेंटेंस अरेंज करना है, तो इसके लिए जो है हमें क्या करना है कि पहले चारों सेंटेंसेस को जो गिवन है यहाँ पे उनको हम पढ़ेंगे, ठीक। उसमें से एक सब्जेक्ट को चूज करेंगे, ठीक, क्योंकि अगर हमें एक सब्जेक्ट को पता होगा तो हम जो है इसको इंटर रिलेट कर पाएंगे बाकी जो क्वेश्चंस रिमेनिंग हैं वो, ठीक। तो यहाँ पर जो अगर आप पढ़ेंगे अच्छे से तो यहाँ पर आपका एक सब्जेक्ट बनेगा। सबसे पहले हम आज जो है चारों सेंटेंसेस को पढ़ते हैं, ठीक। उसके बाद जो है हम यहाँ पर आज कंक्लूड करेंगे कि कैसे जो है चीज़ों को कनेक्ट करना चाहिए। बट ही सीम्स, यहाँ पर देखिए बट ही सीम्स, यहाँ पर सब्जेक्ट जो है कोई और है, तो आप इससे सेंटेंस शुरू नहीं कर सकते हैं। The result is that we spend all, result यानी कि ये जो चीज़ है ये आपका आखिर में होना चाहिए, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपका रिजल्ट जो है सबसे लास्ट में आएगा, तो मे बी ये पार्ट जो है आपका लास्ट में आए, ठीक। इसलिए आप ये भी एलिमिनेट कर सकते हैं कि आपका इससे सेंटेंस नहीं बनेगा। God constructed the human body with a lot of forethought and solitude, यानी कि आपका सेंटेंस जो है इससे शुरू हो सकता है, यानी कि आपका सब्जेक्ट जो है आपका यहाँ पर एक गॉड के रूप में दिया हुआ है, ठीक। यहाँ पर जो है आपका गॉड के रूप में दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो है हम लोग शुरू कर सकते हैं सी से, ठीक। यानी कि God constructed the human body with a lot of forethought and solitude, यानी कि गॉड ने कंस्ट्रक्ट किया है human body with a lot of forethought, यानी कि ज़्यादा सोच समझकर पूरे सॉलिट्यूड के साथ, ठीक, यानी कि C. But he seems to have become weary when it came to the ears, लेकिन वह जो है उन यहाँ पर बोला गया कि जो ह्यूमन बॉडी है गॉड ने बहुत ही सोच समझ कर बनाया है, ठीक, लेकिन वो जो है काफ़ी वेरी हो गए, मतलब कि एकदम अलग उन्होंने सोचा जब यह जो चीज़ है यानी कि जो ह्यूमन बॉडी के कान बनाने के रूप में आया तो वो बहुत ही उन्होंने अलग चीज सोच लिया, यानी कि सी के बाद आया ए, यानी कि देखिए ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड एक पार्ट आपका यहाँ पर ईयर के बारे में दिया गया है, ठीक। सी के बाद आया आपका A. He left them as the most vulnerable part of human being, किनके बारे में यहाँ पर देखिए देम यानी कि ईयर्स के बारे में, ईयर आपका यहाँ पर प्लूरल है, इसको रिफ्लेक्ट करने के लिए देम का यूज हुआ। He left them as the more vulnerable part of the human being, यानी कि उसने जो है उसे वल्नरेबल का यहाँ पर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसका अर्थ क्या होगा, ये हम लोग सिनोनिम एंटोनिम के रूप पार्ट में इसको पढ़ चुके हैं, ठीक। तो उन्होंने जो है इस ह्यूमन मतलब कि एक ह्यूमन बीइंग के जो शरीर है उसका एक पार्ट जो है उन्होंने बहुत ही वल्नरेबल छोड़ दिया। ठीक, द रिजल्ट यानी कि अब जो है रिजल्ट क्या हुआ, तो यहाँ पर देखिए हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही देखा कि रिजल्ट जो है हम लोग एग्जाम देते हैं और रिजल्ट जो है आपका सबसे लास्ट होता है, तो मे बी ये पार्ट आपका लास्ट बन सके। ठीक, तो देखिए यहाँ पर सी ए डी बी, बी आपका लास्ट हुआ, सी से हम लोगों ने शुरू किया, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए। ठीक, तो ये जो चीज़ें हैं आप जल्दी जल्दी कब कर सकते हैं, कब जल्दी इसको जो है समझ सकते हैं, जब आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। ठीक, तो बाकी और जो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे तो उसका आपको जो है कमेंट सेक्शन में, जैसे कि आपका ये क्वेश्चन आ गया 93, आप चीज़ों को अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं, समझ रहे हैं, तो आप इसका जो है आंसर बताइएगा कि इसका जो है आंसर क्या होगा। ठीक, आते हैं क्वेश्चन 94 पे। यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो गिवन ऑप्शंस हैं यहाँ पे, आप उससे करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। ठीक, the place was not cold only and also damp. एक चीज हम लोग जानते हैं, but also not only, but also not only या फिर not not only but also. ठीक, तो यहाँ पर देखिए अगर आप ऑप्शंस केयरफुली देखिएगा, नॉट ओनली यहाँ पर बट ऑल्सो का यूज हुआ नहीं, ओनली एलिमिनेट, ये eliminate, not only but also. ठीक, तो right answer is the option D. ये हम लोगों ने ग्रामेटिकल रूल में पढ़ लिया है। अगर आपको रूल्स समझने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा BABA GYAN GRAMMAR RULES के नाम से, आप उस प्लेलिस्ट को देख लीजिए। सारे ग्रामेटिकल रूल्स जितने भी इंपॉर्टेंट हैं, जितने भी SS के एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं ग्रामर रूल से, आप वहां पर जो है देख पाएंगे रूल्स को, या फिर आप प्लेलिस्ट सेक्शन में भी देख सकते हैं। Right answer is option D. Question 95 में आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। Said to me have you ever flown a kite. Said to को यहाँ पर हम किस में चेंज करेंगे, हम लोग बहुत सारे लेसन्स में ये हम लोग देख चुके हैं कि जहाँ पर इंटरोगेटिव सेंटेंस है वहाँ पर हम लोग यूज करते हैं आस्क्ड का, और उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा को हटाने के लिए इफ का यूज करेंगे। ठीक, तो ऑप्शंस अगर आप केयरफुली देखेंगे तो आस्क्ड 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 आस्क्ड, ठीक, if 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 और यहाँ पे दैट, एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। ठीक है, एक ऑप्शन तो आपने एलिमिनेट कर लिया। अब यहाँ पर ऑप्शंस देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका ये जो पार्ट है ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट है, तो आप इसके अनुसार चेंज करेंगे, यानी कि ये आपका जो है पास्ट परफेक्ट में पार्ट बन जाएगा। ठीक, तो ऑप्शन देखिए if I have ever, if I had ever flown, तो ये आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये हैव को ज्यों का त्यों छोड़ दिया गया है, तो आप इसे भी एलिमिनेट कर सकते थे पहले। ठीक, तो right answer is the option B. तो अगर आपको नारेशन में किसी प्रकार का दिक्कत है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, उसके पिन सेक्शन में जाइएगा तो वहां पे आपको मिलेगा नारेशन के नाम से एक पीडीएफ, आप उस पीडीएफ को पढ़ लीजिए, नारेशन के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ठीक, आते हैं क्वेश्चन 95 पे। यहाँ पे आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। My mother gave me a interesting book, my mother gave me an interesting book. ठीक, तो my mother subject gave verb का सेकंड फॉर्म, डायरेक्ट आपका वर्ब आया है, ये सेकंड फॉर्म में है, और ये आपका ऑब्जेक्ट, यानी कि ये आपका हो गया पास्ट इंडेफिनिट। ये हम लोग जो है जब टेंस और वॉइस सीख रहे थे तो वहां पर हम लोगों ने सीखा है टेंस और वॉइस को अच्छे से बनाना, समझना कि कौन सा सेंटेंस जो है प्रेजेंट में है, कौन सा पास्ट में, कौन सा फ्यूचर में। उसके बाद हम लोग उसको वॉइस में भी चेंज करने के लिए हम लोगों ने सीखा है। तो अगर आपको दिक्कत है थोड़ा सा भी तो आप जो है प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देखिए, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा वॉइस और टेंस के लेसन्स के लिए SSC 45 days place, ठीक। तो इस प्लेलिस्ट में जो है आपको टेंस और वॉइस साथ साथ मिल जाएंगे, आप चाहें तो फॉलो कर सकते हैं उस प्लेलिस्ट को। अब यहाँ पर जो है हम लोगों ने देखा कि ये पास्ट इंडेफिनिट है, तो जब हम इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो सब्जेक्ट प्लस वाज या वेयर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म हम लोग यूज करेंगे। तो आप अपने ऑप्शंस को केयरफुली देखिए। यहाँ पर देखिए एम का use, eliminate, has been eliminate, I was given और यहाँ पे इसका एलिमिनेट। तो right answer is the option C. तो आपने स्ट्रक्चर आपने याद कर लिया, ठीक, उसके बाद आपने अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लिया, right answer option C. Question 97, यहाँ पे आपको जंबल सेंटेंसेस दिए गए हैं फिर से। तो इसके लिए जो है हम लोगों ने अभी सीखा है कि पहले सेंटेंसेस को पढ़ेंगे, उसके बाद जो है हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। तो एक सब्जेक्ट आपका यहाँ पर क्लियरली हमें दिख रहा है my father के रूप में, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका डी से बनना चाहिए, तो ऑप्शंस जो हैं आपके दो तो पहले ही एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक, दो ऑप्शन जो हैं आपके पहले ही एलिमिनेट हो जाएंगे। अब यहाँ पर बोला गया है कि my father was a year older than his than his brother Oscar, यानी कि मेरे पिताजी जो हैं वो एक साल बड़े थे अपने भाई ऑस्कर से, यानी कि जो चाचा हुए हैं ऑस्कर उनसे मेरे पिताजी एक साल बड़े थे, ठीक। अब यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए दो व्यक्तियों के बारे में बात हो रहा है, एक पिता और एक उनके भाई ऑस्कर। तो यहाँ पर देखिए इनको रिलेट करने के लिए दे का यूज हुआ है, तो आप चाहें तो इन्हें ऑप्शन ए को यूज कर सकते हैं, या आप केयरफुली पढ़ के उसके बाद आप आराम से जो है इसको कंक्लूड करिएगा। इसका आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। आप इस लेसन का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से जाकर डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्वेश्चन 98 इसका आपको आंसर बताना है। यहाँ पर देखिए महात्मा गांधी जी के बारे में बोला गया है। चलिए आते हैं क्वेश्चन 99 पे। यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। The tailor said to me your shirt will be ready by tomorrow. तो टुमारो को हम लोग चेंज करेंगे नेक्स्ट डे में, ठीक। विल को चेंज करेंगे वुड में और सेड टू को चेंज करेंगे टोल्ड में, ठीक। ये तीन चीजें अगर हमें ध्यान में है तो आप यहाँ पर दो ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं, टुमारो वाला एलिमिनेट, टुमारो वाला एलिमिनेट, ठीक। अब यहाँ पर देखिए वुड का यूज, यहाँ पर विल का यूज, तो ये भी आपका ऑप्शन एलिमिनेट। तो right answer is option B. आपने सेंटेंस को पूरा नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपने ये चीज़ों को देखना है। सेड टू को हम लोगों ने चेंज किया टोल्ड में, टुमारो को बाय नेक्स्ट डे में, और यहाँ पे विल को वुड में। अगर ये पास्ट में है तो हम इसका भी पास्ट फॉर्म में यूज करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी। उस पीडीएफ को आप जरूर पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन 100 यहाँ पे आपको जो है अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। We are coping the problems with the best of our ability, ठीक।
तो यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, कोप के साथ हम हमेशा क्या यूज करते हैं, विथ का यूज करते हैं। कोप विथ मतलब होता है सामना करना, ठीक। कोप के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, जो है विथ का यूज करते हैं, इसका मतलब होता है सामना करना। तो अगर आपको चीज़ें याद हैं, मतलब कि ये आपको पता है कि हमें जो है कोप के साथ क्या यूज़ करना है, विथ का यूज़ करना है, तो आप अपने ऑप्शंस जो हैं सबसे पहले एलिमिनेट करिए। यहाँ पर देखिए एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए एलिमिनेट, ये नो इम्प्रूवमेंट भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि कोप के साथ विथ का यूज़ हुआ नहीं है। तो right answer automatically option A हो जाएगा। We are coping with the problems to the best of our ability, right answer is the option A. Question number 101, यहाँ पे फिर से जंबल सेंटेंसेस, ठीक। तो यहाँ पर देखिए जो है आपको क्या करना है कि सेंटेंसेस को पढ़कर उसके बाद जो है आप इसे अच्छे से इसका प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर दो सब्जेक्ट आपको जो है क्लियरली मिलेगा, एक मम्मी, ठीक, और एक जो है आपका सोनू, ठीक। यहाँ पर दो लोगों के बारे में बात होगा, आप इसे अच्छे से समझकर बनाइएगा। क्वेश्चन नंबर 102, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल को फाइंड आउट करना है। The man played the flute and led all the mouse out of the town. The man played the flute, कोई दिक्कत नहीं इस बात में, and led all the mouse, यहाँ पर देखिए ऑल का यूज हुआ है, ऑल जो है प्लुरालिटी को दिखाता है, यानी कि बहुवचन में शो करता है, ठीक। तो जब ये बहुवचन को शो कर रहा है तो माउस को भी जो है बहुवचन में ही चेंज करेंगे, यानी कि इसको प्लूरल फॉर्म में बनाएंगे। तो माउस का जो है प्लूरल क्या हो जाएगा, माइस हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, माउस को इसके प्लूरल फॉर्म में बनाकर इसे जो है सेंटेंस को कंप्लीट करिए। क्वेश्चन नंबर 103, यहाँ पे आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। Hang the washing on the cloth slide, ठीक, यानी कि आपको जो है इस तरह के सेंटेंसेस में क्या करना होता है, इस तरह के सेंटेंसेस में जो है हम लोग बनाते हैं लेट से, उसके बाद आपका सब्जेक्ट, फिर आपका बी और फिर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक। तो ऑप्शन देखिए let the washing to eliminate, यहाँ पर देखिए बी का यूज हुआ नहीं है, यहाँ पर देखिए बी हंग ऑन और यहाँ पे हैंग्ड का यूज हुआ है। अब यहाँ पर जो वर्ड्स आपको दिए गए हैं, एक हंग है और एक हैंग्ड है। तो ये जो हैंग्ड का यूज जो होता है ये लटकाने के लिए होता है, मतलब सॉरी फांसी पर लटकाने के लिए, ठीक। जो फांसी पर लटकाने के लिए जो बात होता है वहाँ पे हम लोग यूज करते हैं हैंग्ड का, हैंग्ड टिल डेथ। ये जब जज जो है ऑर्डर देते हैं तो वहाँ पर बोला जाता है हैंग्ड टिल डेथ, ठीक। तो ये जो है फांसी पर लटकाने के लिए, और ये हंग जो है यूज होता है ये लटकाने के लिए किसी कपड़े वगैरह को। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी। तो सिर्फ एक वर्ड से जो है आपका ये सेंटेंस जो है ये ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है। क्वेश्चन 104, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल को फाइंड आउट करना है। The venue for the wedding have not yet been finalised.
The venue subject singular, तो इसके अनुसार जो है वर्ब का यूज होना चाहिए, तो हैव की जगह हम क्या यूज करेंगे, हैज का यूज करेंगे। Subject singular, verb भी singular, right answer option B. Question number 105, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। I will accept the responsibility while a come comes. देखिए ये आपका जो पार्ट है ये आपका फ्यूचर इंडेफिनिट है, तो दूसरा पार्ट जो है हम उसे सिंपली प्रेजेंट इंडेफिनिट में रखेंगे। ये हम लोग जीरो कंडीशनल सेंटेंस यानी कि जब जो कंडीशनल सेंटेंस का लेसन हम लोगों ने किया है वहाँ पर हम लोगों ने सीखा है, ठीक। तो यहाँ पर जो है हम यूज़ करते हैं जनरली when का, तो वेन वाले ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। Right answer is the option C. अगर आपको कंडीशनल सेंटेंस सीखना है या लेसन को देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 106, यहाँ पर आपको मिस स्पेल्ड को चूज करना है। तो यहाँ पर जो मिस स्पेल्ड है वो है आपका ऑप्शन है stretch, S T R E T C H, ठीक, स्ट्रेच यानी कि खरोच। बाकी ऑप्शंस अगर आप देखेंगे तो सेंस यानी कि समझ, सोलो यानी कि निगलना, सर्वे यानी सॉरी सर्वे यानी कि सर्वेक्षण। तो right answer option A. Question number 107, यहाँ पर आपको डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। The commander order the soldiers to climb the hill. यहाँ पर देखिए ऑर्डर का यूज होता है, रिक्वेस्ट का यूज होता है, ठीक, एक्सक्लेम का यूज होता है, सबका यूज अलग अलग है, ठीक। तो ये जो है आपको जो पीडीएफ आपको है नारेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पे, इस पीडीएफ को पढ़ने के बाद सारी चीज़ें हैं क्लियर हो जाएंगी, कहाँ पे हम ऑर्डर का यूज करना है, कहाँ पे कमांड का यूज करना है, कहाँ पे रिक्वेस्ट का यूज करना है, ठीक। तो देखिए जहाँ पर प्लीज का यूज होता है वहां पे हम लोग यूज करते हैं रिक्वेस्ट का, ठीक। कमांड का मतलब क्या कि कोई जो है व्यक्ति आपको आदेश दे रहा है, ठीक। तो ऑप्शंस देखिए यहाँ पर ऑर्डर को जो है इसे ज्यों का त्यों छोड़ दिया गया है, इसे हमें डायरेक्ट स्पीच में बनाना है, इसलिए जो हम इस फॉर्म को यूज नहीं करेंगे। The commander said to the soldiers, the commander said to the soldiers, climb the hill, start climbing the hill. तो यहाँ पर ये सेंटेंस जो है गलत है, राइट आंसर ऑप्शन बी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 108 पे, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। द टीचर सेज, ये देखिए आपका सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यानी कि ये प्रेजेंट में है। Magnets attract objects made of iron, ठीक, यानी कि यहाँ पर जो है आपका जो है ये जो आपका पार्ट है ये आपका जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, ठीक। तो उसके बाद जो है आपको ये जो पार्ट है पूरा कंप्लीट करना है उसी में, ठीक। तो यहाँ पर इसका जो है आप आंसर बताइएगा कमेंट सेक्शन बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर 109, यहाँ पे आपको जो है डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए वार्न का यूज हुआ है, ठीक। यहाँ पर जो है आपको क्या यूज हुआ है, वार्न का यूज हुआ है, ठीक। तो यहाँ पर जो है आपका ये पास्ट में है, तो पास्ट वाले फॉर्म में इसको ध्यान में रखकर जो है यहाँ पर बनाइएगा और उसके बाद जो है ये आपका प्रेजेंट में होना चाहिए, क्योंकि ये पार्ट जब प्रेजेंट में होता है यानी कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला, तो हम जो है इसे इसके अनुसार यानी कि पास्ट में चेंज करते हैं। तो ऑप्शन जो है आपके दो तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएंगे। यहाँ पर शुड का यूज़ हुआ नहीं है, लेट का जो है ऐसा सेंटेंस बनता नहीं है और ये पास्ट में ही है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110, यहाँ पे आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। Harsh has applied for leave, subject has प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी कि ये प्रेजेंट परफेक्ट में है। तो जब आप इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो has, have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म यूज होगा। तो ऑप्शंस देखिए, आप जो है ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे, यहाँ पर हैड का use, right answer option C. Question number 111, यहाँ पर आपको डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। I told my parents not to worry about me. I told my parents past में है तो टोल्ड को सेड टू में चेंज करेंगे, ठीक, और not to worry यहाँ पर लिखा गया है। तो इस तरह के सेंटेंसेस जो हैं यहाँ पे ये आपका बनेगा you do not, और यहाँ पे आपका right answer option D. Question number 112, यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है, यानी कि पर्यायवाची शब्द रैमिफिकेशन का। रैमिफिकेशन मतलब क्या होता है? परिणाम, ठीक है, एक जटिल परिणाम। अब यहाँ पर ऑप्शंस देखिए, सिनोनिम पर्यायवाची क्या होगा? इंसेप्शन यानी कि शुरुआत, सेटिस्फैक्शन यानी कि संतुष्टि, सोर्स यानी कि स्रोत, कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि परिणाम। Right answer is the option D. आते हैं क्वेश्चन नंबर 113 पे, यहाँ पे आपको इडियम का अर्थ बताना है। If we lay our heads together we will surely find a solution. तो ले आर हेड्स टुगेदर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि हमें जो है सबको मिलकर काम करना चाहिए, ठीक है, हमें जो है क्या करना चाहिए, सबको साथ में मिलकर काम करना चाहिए। ऑप्शन देखिए, टेक अ ब्रेक यानी कि एक ब्रेक लेना चाहिए, छुट्टी लेना चाहिए। वर्क इन आइसोलेशन, आइसोलेशन मतलब कि अलग होकर काम करना चाहिए, नहीं। रेस्ट फॉर अ वाइल यानी कि थोड़ी देर के लिए आराम करना चाहिए। वर्क इन कंसल्टेशन यानी कि एक दूसरे से विचार विमर्श करने के बाद काम करना चाहिए। Right answer is the option D. Question number 114, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर फाइंड आउट करना है। Laws and rules are made to safeguard our rights and protect us, ठीक। तो यहाँ पर देखिए मेड के बाद जो है आपका टू का यूज हुआ है और उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज हुआ है, ठीक। तो टू के बाद हम हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, यानी कि इन्फिनाइट को यूज करते हैं। तो एरर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, सेफगार्डिंग के जगह सेफगार्ड का यूज करिए। क्वेश्चन नंबर 115, यहाँ पे आपको One Word Substitution बताना है। Group of stars that make a pattern, यानी कि एक तारों का समूह जो एक पैटर्न बनाता है उसे क्या बोलते हैं? प्लानेट यानी कि ग्रह, एलिमिनेट उसे बोलते हैं हम लोग कॉन्स्टेलेशन, तारों का समूह। Right answer is option B, horizon यानी कि क्षितिज, कॉमेट यानी कि धूमकेतु। क्वेश्चन नंबर 116, यहाँ पे आपको जंबल सेंटेंस को अरेंज करना है। तो यहाँ पर जो है आपको सेंटेंसेस को पढ़कर एक सब्जेक्ट को चूज करना है। तो देखिए यहाँ पे आपका सब्जेक्ट जो है एक मारिया बन जाएगा, ठीक। अच्छा, यहाँ पर देखिए आपका ऑप्शंस जो है गिवन नहीं है, ठीक। तो इसका आंसर जो है हम कमेंट सेक्शन बॉक्स में आपको बता देंगे। यहाँ पे आपका सब्जेक्ट ऐसे बनना चाहिए मारिया, यानी कि सी से आपका सेंटेंस जो है शुरू होगा, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर 117 पे, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। He said to his brother pack your bags and leave now. Now को हम लोग चेंज करेंगे then में, ठीक। ऑप्शंस देखेंगे अगर आप carefully, now eliminate, now eliminate. अब दो ऑप्शंस हैं। अब यहाँ पर बोल रहा है कि अपने बैग को पैक करो और यहाँ से जाओ, यानी कि वो व्यक्ति जो है सजेस्ट कभी नहीं करेगा कि बैग पैक करो और जाओ, ठीक। सजेस्ट मतलब होता है सलाह देना, तो वो करेगा इंस्ट्रक्ट, यानी कि वो उसे जो है इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि तुम अपने बैग पैक करो और जाओ। तो नाउ को हम लोगों ने यहाँ पर चेंज किया then में, और इस तरह के सेंटेंसेस जो है आपको इंस्ट्रक्ट में चेंज करने होंगे। Right answer is option D. तो आपको जो है इस पीडीएफ जो हम आपको अभी बताएं कि नरेशन के नाम से आप पीडीएफ मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर, पिंड सेक्शन में आप जाकर देखेंगे तो, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि कहाँ पे आपको सजेस्ट का यूज़ करना है, कहाँ पे इंस्ट्रक्ट का यूज़ करना है, कहाँ पे कमांड, कहाँ पे ऑर्डर, कहाँ पे रिक्वेस्ट, सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं।
क्वेश्चन नंबर 118, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच चेंज करना है। The landlord said to me did you pay the water bill on time. Said to, तो सेड टू को हम लोग चेंज करेंगे आस्क्ड में, क्योंकि आपका सेंटेंस जो है ये आपका देखिए यहाँ पे फ्यूचर सॉरी जो है आपका जो है क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, ठीक, यानी कि इंट्रोगेटिव में है। तो यहाँ पर जो है हम लोग आस्क का यूज़ करेंगे और उसके बाद जो है इफ या जो है जो है यूज़ करेंगे वेदर का। तो यहाँ पर ऑप्शंस अगर हम देखेंगे तो asked me when, asked me when, that का यूज़ एलिमिनेट यहाँ पर जो है यूज़ हुआ ही नहीं है। तो दो ऑप्शंस आपने जो है एलिमिनेट कर लिए। अब यहाँ पर ये पास्ट है और ये पास्ट इंडेफिनिट है, तो इसको हम लोग पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे। ये सारे रूल्स आपको बता दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म, यानी कि पास्ट परफेक्ट है। Right answer is the option A. Question number 119, यहाँ पे आपको जो है अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाए। Many a person are unable of distinguish right from wrong. Distinguish मतलब होता है कि अंतर करना, और इसके साथ हम प्रीपोजिशन यूज करते हैं फ्रॉम का, यानी कि गलत और सही में अंतर नहीं बता पाते हैं बहुत सारे लोग, ठीक। चूंकि यहाँ पर जो है मेनी के बाद जो है ए का यूज हुआ है, तो मेनी के बाद जो है अगर ए का यूज हो तो हम अपने सब्जेक्ट को सिंगुलर फॉर्म में रखते हैं और वर्ब भी जो हेल्पिंग वर्ब होता है उसे भी हम लोग सिंगुलर फॉर्म में ही यूज़ करते हैं। तो चूंकि हम देख रहे हैं कि मेनी के बाद ए का यूज़ हुआ है तो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट जो है सिंगुलर रहेगा और जो हेल्पिंग वर्ब है वो भी अपने सिंगुलर फॉर्म में रहेगा। तो ऑप्शन अगर देखेंगे तो आर एलिमिनेट, ये भी गलत, आर एलिमिनेट और यहाँ पे एक जो आपका हेल्पिंग वर्ब है वो है आपका इज, तो right answer is the option D, ठीक। तो मेनी के बाद अगर ए का यूज हो जाए तो आप अपने सब्जेक्ट को सिंगुलर और हेल्पिंग वर्ब को भी सिंगुलर ही रखें। Right answer option D. Question number 120, यहाँ पे आपको जमल सेंटेंस दिया गया, इसे आपको जो है सही अरेंज में ऑर्डर करना है, सॉरी सही ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक। तो इसके लिए जो है आपको क्या करना होगा, सबसे पहले चारों सेंटेंसेस को पढ़ना होगा। तो देखिए आपका एक सब्जेक्ट बन जाएगा हेनरी, ठीक, यानी कि डी से आपका जो है शुरू होगा। तो डी यहाँ पर जो है सारे ऑप्शन जो है यहाँ पर गिवन है। डॉग विथ अ पेडिग्री, यानी कि आपको जो है एक डॉग के बारे में यहाँ पर बात होगा, तो आप इसे अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 121, यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है, यानी कि विपरीत क्रूशियल का। क्रूशियल मतलब होता है महत्वपूर्ण, अब इसका विपरीत क्या होगा, अपोजिट क्या होगा। अर्जेंट यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण, आवश्यक, एलिमिनेट क्योंकि ये सिनोनिम हो गया। स्टेबल यानी कि स्थिर, इसेंशियल यानी कि महत्वपूर्ण, आवश्यक, ये भी एलिमिनेट सिनोनिम है। ट्रिवियल यानी कि महत्वहीन, right answer is option D, एक है महत्वपूर्ण और एक है महत्वहीन। क्वेश्चन नंबर 122, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। Mahesh said to Priya how will you pay off your debts. Said to को चेंज करेंगे आस्क में, और यहाँ पे इफ या वेदर का यूज़ करेंगे या फिर कुछ भी यहाँ पर जो है अगर नहीं दिया रहे तो हम डैट का यूज़ तो करेंगे नहीं इंटरोगेटिव में, तो इसलिए आप इस ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। अब आस्क का और विल जो है इसके अनुसार चेंज होगा, तो ये पास्ट में यानी कि वुड का यूज़ करेंगे, तो विल वाले आप ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हैं। अब वुड का है और वुड का है, ठीक। यहाँ पर देखिए हर या योर, तो हर जो है किसका अनुसार चेंज होगा, ये जो है ये प्रिया के अनुसार चेंज होगा। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी। ये सारे रूल्स आपको मिल जाएंगे। 123 में आपको इडियम का अर्थ बताना है। The threat of pandemic is not just a cry in the wilderness, a cry in the wilderness, इसका मतलब क्या होता है, someone who is pointing out the danger in a situation और द ट्रूथ ठीक, यानी कि कोई व्यक्ति जो है आपको आगाह कर रहा है किसी खतरे के बारे में, ठीक, जो जिस पर आप अटेंशन नहीं दे रहे हैं। मॉर्निंग फॉर द लॉस, यानी कि आपको जो नुकसान हुआ आप उस पर जो है रो रहे हैं, मोर्न कर रहे हैं, ठीक है। एन अनहीडेड वार्निंग, यानी कि एक ऐसा खतरा जिस पर आपने हीड नहीं किया, समझदारी नहीं दिखाई, आपने उस पर ध्यान नहीं दिया। तो right answer is the option B. ठीक, आते हैं क्वेश्चन नंबर 124 पे। यहाँ पर जंबल सेंटेंस दिया गया है, तो यहाँ पर एक सब्जेक्ट आपको क्लियरली दिख रहा होगा, विकास। ठीक, तो यहाँ पर जो है आप इस तरह से सेंटेंसेस को कनेक्ट कर सकते हैं। इसका भी ऑप्शन जो है यहाँ पर नहीं दिया गया है। ठीक, आपको जो है इसका ऑप्शन कमेंट सेक्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसका आंसर बताइएगा जरूर। क्वेश्चन नंबर 125 में आपको इडियम का अर्थ बताना है। His comments cast a slur upon the integrity of his manager. तो कास्ट अ स्लर, इसका मतलब क्या होता है? कास्ट अ स्लर इसका मतलब होता है कि किसी के रिप्यूटेशन को क्षति पहुंचाना। ठीक है, क्या होता है? किसी के रिप्यूटेशन को क्षति पहुंचाना। ऑप्शंस देखिए, प्रेज यानी कि प्रशंसा करना, डैमेज यानी कि क्षति पहुंचाना, रिडीम प्राप्त करना, इम्प्रूव यानी कि सुधार करना। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। चूंकि इसका अर्थ होता है किसी के रेपुटेशन को जो है क्षति पहुंचाना, तो यहाँ पर डैमेज है क्षति पहुंचाना, इसलिए हम यहाँ पर ऑप्शन बी को यूज कर रहे हैं। His comments cast a slur upon the integrity of his manager, यानी कि उसके मैनेजर के एकता निष्ठा पर जो है उसके कमेंट्स ने जो है उसके रेपुटेशन पर क्षति पहुंचाई है। Right answer is the option B. ठीक, तो ये है आज के लगभग 40 से 50 क्वेश्चन हम लोगों ने किए। ठीक, कल आपको पार्ट 3 मिलेगा, फिर आपको पार्ट 4 भी मिलेगा और रिवीजन क्लास तो आपको डेली मिल ही रहा है। और हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप इस तरह के पीडीएफ सिनोनिम और एंटोनिम्स के प्राप्त कर सकते हैं। आप जाएंगे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे और उसमें जो है पर स्क्रॉल करके 20 से 25 दिन पहले के लेसन्स जो हैं पहले का देखेंगे तो आपको उसमें जो है सारे लेसन्स जो हैं ये मिल जाएंगे। आप जैसे जैसे ऊपर जाते जाएंगे सारे लेसन्स आपको मिलते जाएंगे, सारे एमबी पब्लिकेशन बुक्स हैं, सारे इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स हैं। ठीक है, तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे, आप अपडेट होते रहे। हम लोग मिलते हैं आगे के लेसन्स में। Thank you.